अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे रवे का हरीरा। तो चलिए अब हम रवे का हरीरा बना के तैयार कर लेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले भगोने को गरम कर लेंगे और इसमें ऐड करेंगे सौ ग्राम घी। घी को गरम कर लेंगे और इसके बाद में इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर लेंगे। अब इसमें बारीक कटे हुए काजू बादाम ऐड कर लेंगे। तो काजू बादाम लेंगे हम बारह से पंद्रह, यानी कि बारह से पंद्रह बादाम लेना है और बारह से पंद्रह काजू बारीक काट लेने के बाद में इसको अच्छे से घी में तल लेना है और साथ में ही हम साबित चार से पाँच इलायची भी ऐड करेंगे। तो काजू बादाम का कलर चेंज जैसे ही हो जाएगा, इसमें अब हम ऐड करेंगे रवा 150 ग्राम। तो अब हम रवे को भी भून लेंगे। इसका कलर अच्छे से चेंज होने तक इसको भून लेना है। हल्का सा बादामी कलर आने तक इसको भून लेना है। तो ये देखिए, अब ये जो रवा है इसका कलर चेंज हो गया। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। चार से पाँच गिलास पानी ऐड करेंगे। तो पानी ऐड करने के बाद में अब हम इसको पकने के लिए रख देंगे। इसमें उबाल आने के लिए छोड़ देना है। जैसे ही इसमें उबाल आएगा इसको पका लेना है सिर्फ दो मिनट के लिए। और ये है इलायची पाउडर एक टीस्पून। थोड़ा सा हम फूड कलर भी ऐड कर लेंगे, बिल्कुल थोड़ा सा। तो ये सैफ़रान फूड कलर है, आधा टीस्पून से भी कम लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद में इसको उबाल आने के लिए छोड़ेंगे। उबाल आने के बाद में सिर्फ दो मिनट के लिए पकाना है। तो देखते ही देखते ये जो रवा है अच्छे से पक के गाढ़ा हो जाएगा। जब ये गाढ़ा हो जाता इसमें अब हम ऐड करेंगे शक्कर। 500 ग्राम शक्कर ऐड कर लेंगे या फिर अपने टेस्ट के हिसाब से भी इसमें शक्कर ऐड कर ले सकते। और शक्कर ऐड करने के बाद में पहले तो इसको अच्छे से मिला लेंगे। मिला लेने के बाद में मीडियम हीट पे इसको पका लेना है 10 से 12 मिनट के लिए। तो शक्कर जो है अच्छे से घुल के पक जाएगी। 10 से 12 मिनट तक इसको अच्छे से पका लेने के बाद में अब हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे। और ये जैसे ही ठंडा होना शुरू हो जाता, ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाता। तो चलिए इसको अब हम डिश आउट कर लेंगे। ये बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। तो 10 से 12 मिनट तक शक्कर डालने के बाद में इसको पका लेना है और इसके बाद में फ्लेम ऑफ कर लेंगे। अब हम इसको सर्व कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से इसको हम सर्व करेंगे नान की रोटी के साथ में, या फिर चाहे तो इसको गेहूं की रोटी के साथ में भी सर्व कर सकते हैं, जैसे आप लोग चाहे। तो ज़रूर ट्राई करके देखिए आप लोग रवे के हरीरे की रेसिपी को। तो जब भी इसको सर्व करेंगे ये गर्म रहना तो इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता। ज़रूर ट्राई कीजिए रेसिपी देखने के बाद में। अगर अच्छी लगती है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।